तो चलिए बात कर लें थे नौस इनर्दी रेपसी के बारों में, खास करके नौस इनर्दी रेपसी के बिदीशी खिलारियों के बारों में साथ सथ आपको कुछ इम्पॉर्टंट एस्पार नीज भी मिलेगा तो एपी टॉक के एक औन एपिसोर में आपका बहुत बहुत स्वागत है और इस पतर में आज हम बहुत सरी इंपोर्टन चीजों के बारे में बात करेंगे आईसल सिक्स से जुड़े तो सब्सक्र पहले बात कर लेते हैं नौट जुनरी डेपसी के बारे में तो दोस्तो मैं आपको बताऊंगा कि अभी उनके टीम में कौन-कौन मौजू थी पिछले साल का जो बिदिशी खिलारी था उनके पास तो दोस्तों उनमें से कुछ खिलारी बहार चला गया है और कुछ खिलारी अभी भी उनके साथ कॉंटेक्ट में है लेकिन कॉंट्राक में नहीं है तो सबसे पहले जो कॉंटेक्ट में हो है दोस्तों गल्ले को अब लोग जानती होंगे पिछले सीजन में वो लास्ट में जाकर इंजरी हो गया था बहुत ही सीजरी था उनको सर्जरी करना परा और उनके साथ बहुत सारा खिलारी साथ था उनके पास था किको दोस्तों उनको दिलासा दे रहा था उनका इंजरी बहुत सीजरी था लेकिन फिर भी वो अपने इंजर से अभी उभर चुका है पुरीतार से फिट हो चुका है ट्रेनिंग भी कर रहा है लेकिन दोस्तों ओ तो आया था लोन में नौशनारी डेपसी में जैसे कब लोग जानते होंगे कि उरगोई का किलाब बॉस्टन डिवर के तरफ से ओ खेल ला था फिछले सीजन में लेकिन मुझे लग रहा है कि अभी वापस नहीं आएगा बॉस्टन डिवर उनको नहीं छोड़ेगा इस साल साइद नौशन डेपसी में ओ नहीं लोटेगा इस सीजन में अगर इनके बारे में कुछ भी आपडेट आता है तो मैं आपको जरूर बताऊंगा इन से जुरे बहुत सा पिछले साल नौशन डेपसी के तरफ से डेवी लॉड़ेग बहुत अच्छा पॉफवेंस दिखाया था और उनके साथ अभी नौशन डेपसी का खतम हो चुका है और अभी तक एक्स्टेंड करने के लिए कोई भी आफार सामिल नहीं क्या है नौशन डेपस ने इनके साथ तो दोस्तो मुझे लग रहे है कि अभी भी नौशन डेपसी के साथ जुरा हुआ है कि दोस्तो कोई भी टीम से अभी तक उनके पास ओफार नहीं आया है वो अभी फ्री एजेंट है तो साइद नेक्स सीजन में भी डेवी लॉड़ो इनके टीम में रह सकता है और इसके पा जो कि नौशन डेपसी में होना चाहिए था मैंने आपको नाम बता दिया जैसा कि है गल्लगो डेवी लोडो और ट्रियादीस लगबग पका है और नेक्स सीजन में नौशन डेपसी के तरफ से खेलेगा तो दूस्तो जितना भी मैंने आपको इन्फोर्मेशन दिया इन सभ को देख थे मैंने आपको बताया और हाँ एक और बार मैं आपको याद करा देता हूं कि नौशन डेपसी ने अपना हेट कोच को छोड़ दिया है एलको को उसके बाद ओक वेचे भी चला गया है केले ब्लास्टर में मैस या भी बाहर हो चुका है गयरोग भी चला गया है पहले नौशन डेपसी अपना हेट कोच पका करेगा उसके बाद ही कुछ नया भी दिशी खिलारी को साइन कर सकता है तो चलिए कितना जल्दी अपना हेट को साइन करता है हम तो पता ही चल जाएगा उनका ओपिसियल पेज से और जब भी मुझे भी पता चलेगा मैं आपको जरूर बताऊंगा और अब चलिए बढ़ते हैं कुछ इंपोर्टन टेस पान न्यूज के तरफ तो दोस्तों पहला न्यूज है मुंबज सिटी एफसी से जूरी है तो दोस्तों जो की है पावलो मकडो तो दोस्तों इनके बारे में मुझे कुछ भी बताने की जरूरात नह से लेगा यानि की नेक्स दो सिजन मुंबज सिटी एफसी में आपको देखने को मिलेगा फॉलो और इसके बाद नेक्स नहीं चुछ दोस्तों केला ब्लस्टन से जुरे तो दोस्तों केला ब्लस्टन ने एक दोपीसली कंफरम कर दिया है राहुल केपी को मैं आपको बहुत प्रमेंस दिखा है जिसके चलते हैं अब राहुल केपी को केला ब्लस्टन ने एक दोपीस से आली अपने टीम में घोशना कर दिया है जो कि बहुत पहले हो चुका है लेकिन फिर भी मैं आपको अपडेट एक बार दे दिया उसके बाद दोस्तों अब एक और नेक्स निज है यानि कि डाज से बिलोंग करते हैं और उनका उम्र है 29 साल सेंटर बैक पोजिशन पर खेलता है और इसके बाद अगर हैंस की क्लाब के राग को देखा जाए तो दोस्तों उन्होंने अपना जो ज्यादा तर यूथ केडियार है वो बिताया है एक डाज क्लाब जिसका ना उनके साथ अब इंडिया में आने वाला है और मुझे लग रहे है कि ज्यादा तर अब केलब लेस्टा उनके साथ अपना बात खतम कर चुका बहुत जल्ली घोसना करने वाला है और दोस्तों इसके साथ मैं आपको एक और बात कहे देना चाहता हूं कि जो इभालों जो कि द जरूर इंफर्म कर दूंगा अभी तो आपको डेली वीडियो मिलने वाला यह भी टॉक तो आपको जरूरी जरूर मिलेगा तो चैनल को सब्सक्रीब करके बेल आगन को भी प्रेस कर दीजिए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं वीडियो अबलेट करूं और वी झाल झाल झाल